दोस्तों भाई एटलीस्ट सिक्स का इंतजाम तो हो गया है, लेकिन यहाँ Sikandar का भी गजब तरीके का दोस्तों इंतजाम। आप लोग कह सकते हो कि भाई थिएटर्स में आग लग जाएगी। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका Sikandar मूवी के हमारे एक और ज़बरदस्त एपिसोड में। इसमें आपको दो अपडेट मिलेंगे और भी कई अपडेट हैं, लेकिन वो रूमर की दुनिया के हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे अपडेट जो ऑफिशियली लगभग आप लोग समझो। देखो भाई, ये बात तो आप लोगों को पता ही होगा कि Salmankhan के अपडेट्स इन दिनों गाइस कितने छा रहे हैं। यहाँ पे एटलीस्ट सिक्स हो या फिर Sikandar, सब Salmankhan के अपडेट दोस्तों मांग रहे हैं। यहाँ पे फैंस अब रह नहीं पा रहे दोस्तों उनकी नेक्स्ट मूवी को देखे बिना। तो यहाँ पे जल्द से जल्द वो मूवी आए और हम लोग सेलिब्रेट करें। ईद में 2025 के ईद में दोस्तों Salmankhan एज Sikandar आ रहे हैं, तो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि Sikandar क्या करेगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों Sikandar में नए नए कास्ट की एंट्री होती जा रही है। तो गाइस क्या है अपडेट, करेंगे बात, तो कीजिए लाइक सब्सक्राइब ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो गाइस यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि आखिर कल क्या अपडेट आया था कल रात को। बेसिकली गाइस कल रात को एक अपडेट आया था जिसको मैंने आज सुबह दिया कि एटलीस्ट सिक्स में जो बैकग्राउंड म्यूजिक देने वाले हैं यानी कि बीजीएम, वो नन अदर देन दोस्तों मतलब गूजबम देने वाले, रोंगटे खड़े कर देने वाले म्यूजिक डायरेक्टर हैं, यानी कि none other than Anirudh Ravichander. Anirudh Ravichander दोस्तों एक ऐसे म्यूजिक डायरेक्टर हैं जो कि गाइज एक बोरिंग सी मूवी के अंदर भी मतलब ऐसे बीजीएम डाल देंगे, ऐसे गाइज म्यूजिक डाल देंगे जिससे मतलब रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अभी देवरा का आप लोगों ने देखा ही होगा, क्या गजब तरीके के दोस्तों गाने थे, मतलब गाइज गाने भी अच्छे, बीजीएम भी ज़बरदस्त, तो मतलब बहुत हद तक बचाया है दोस्तों बीजीएम ने। तो यहाँ पे एटलीस्ट सिक्स में ऑफिशियली दोस्तों हो गया है कि आ, उसमें अनिरुद्ध रविचंद्र का ही म्यूजिक होने वाला है। जी हाँ गाइस, खबरें ये कह रही हैं कि अनिरुद्ध रविचंद्र दोस्तों उसमें म्यूजिक दे रहे हैं। आप लोग बोलोगे कि ठीक है, लेकिन Sikandar का बता, Sikandar का तो लोग पूछ ही रहे हैं। म्यूजिक बाय शायद प्रीतम है, म्यूजिक प्रीतम है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बैकग्राउंड स्कोर की अगर हम लोग बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे हर्षवर्धन रामेश्वर फॉर साजिद नदियादवाला Sikandar बीजीएम यानी कि बैकग्राउंड स्कोर। दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ दोस्तों ये वही म्यूजिक डायरेक्टर या फिर बैकग्राउंड म्यूजिक आर्टिस्ट हैं जिन्होंने एनिमल में दोस्तों आग लगाया था। एनिमल के चाहे वो एनिमल थीम सॉन्ग दोस्तों आप लोग देख लो, बैकग्राउंड म्यूजिक क्या बवाल लेवल का था दोस्तों। मतलब वही बंदा दोस्तों इसमें भी यानी कि Sikandar में भी ऑफिशियली म्यूजिक देते हुए दिखाई देंगे। ये दोस्तों ऑलमोस्ट कंफर्म है, यानी कि गाइस यहाँ पे एटलीस्ट सिक्स में अनिरुद्ध रविचंद्र और Sikandar में हर्षवर्धन रामेश्वरम रामेश्वर, जो गाइज इससे पहले एनिमल में भी म्यूजिक दे चुके हैं। इससे पहले और भी कई Bollywood की भी साउथ की मूवी में दोस्तों ये बंदा म्यूजिक दे चुका है। तो ये गाइज कुछ ऑफिशियली खबर है। इसके अलावा दोस्तों अभी यहाँ पे एक और बड़ा अपडेट आया है और वो है Sikandar के कास्ट से रिलेटेड। ऑलरेडी कई कास्ट दोस्तों इस मूवी में जुड़ चुके हैं, कई जो नाम है वो ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पे आ चुका है। सलमान, रश्मिका मंदाना के अलावा यहाँ पे प्रतीक बब्बर, सत्यराज के अलावा दोस्तों आपको नवाब शाह, इसके अलावा सीक्रेट गेम में अपने जो बंटी थे जितेन नाम है मेरे ख्याल से, वो भी दोस्तों इसका हिस्सा होने वाले हैं। साउथ के एक एक्टर हैं इवन शर्मन जोशी, और भी दोस्तों कई नाम लाइक काजल अग्रवाल भी इस मूवी में दोस्तों अब जुड़ चुकी हैं। बाकी दोस्तों अभी एक और नया नाम आया है जो कि अभी रिसेंटली में ही इंट्रोड्यूस हुई है Bollywood के अंदर, यानी कि यहाँ पे शायद भतीजी है मेरे ख्याल से वरुण धवन की, अंजलि धवन। जहाँ इस अंजलि धवन जिन्होंने बिन्नी एंड फैमिली के साथ रुपहले पर्दे में डेब्यू लिया है, अच्छा परफॉर्मेंस है, पहली बार के हिसाब से उनका काम काफ़ी अच्छा है। वो मूवी मैंने देखी है, हालांकि रिव्यू नहीं डाला, रिकॉर्ड किया था रिव्यू लेकिन मैं अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन अच्छी गाइस वो मूवी थी, एक अच्छी आ, मतलब स्टोरी थी, ग्रैंड फादर के बारे में दोस्तों बताया गया था। तो आप लोग अगर टाइम मिले तो जाके देखना, लेकिन ओटीटी में देखो कोई बात नहीं, थिएटर तक मत जाओ, लेकिन उनका काम काफ़ी अच्छा था फर्स्ट टाइम के हिसाब से। तो गाइस यहाँ पे अंजलि धवन, अंजलि धवन दोस्तों इस मूवी में एक अहम किरदार करती हुई दिखाई देंगी, यानी कि गाइज यहाँ पे पहली बार ही उन मतलब एक साल में ही गाइज उनको कई बड़ी मूवी मिल गई है। इसके अलावा भी एक और मूवी मिली है, शायद नाम मैं भूल रहा हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप ना मैन लीड मत करो अभी से। आप अगर चाहते हो कि Bollywood में आओ तो थोड़े छोटे मोटे रोल करो, उसके बाद आपको खुद पहचान मिलेगी। आपकी एक्टिंग को देखने के बाद भाई आपको डेब्यू मिल सकता है as a man lead role में। तो गाइस यहाँ पे अंजलि धवन ने काफ़ी अच्छा फैसला किया है Sikandar से जुड़ के। तो गाइस Sikandar क्या अभी का सबसे बड़ा अपडेट ये है कि वो अंजलि जो धवन है वो इस मूवी में दोस्तों हिस्सा मतलब हो रही है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो बीजीएम दे रहे हैं एनिमल के बीजीएम वाले। तो गाइज इस तरीके के कुछ अपडेट्स आए हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट शेड्यूल भी दोस्तों इस मूवी का जल्द ही शुरू होने वाला है। नवंबर से शुरू होगा, अभी अक्टूबर में भी पूरे पूरा महीना मेरे ख्याल से बिग बॉस में लगेंगे। लेकिन अभी का जो गाइस यहाँ पे खबर ये है कि मूवी की काम बहुत तेज़ी से चल रही है और मुझे लगता है कि दोस्तों ये जो मूवी है ये तय समय पे आएगा, कोई पोस्टपोन का चक्कर है ही नहीं। तो गाइस आपका क्या है इसमें कहना, बताना ज़रूर। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।